दोस्तों, तलाक के नियमों के अंदर एक बहुत बड़ा बदलाव हो गया है। जिनको भी यहाँ पे तलाक लेना है, चाहे पति हो या फिर पत्नी हो, दोनों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, यानी कि बहुत ही बड़ी बात है। तलाक लेना बिल्कुल आसान कर दिया गया है। तो किस तरीके से आसान कर दिया गया है, क्या है जो इसके अंदर बदलाव हुआ है, किस तरीके से खुशखबरी है, माननीय सुप्रीम कोर्ट के बहुत ही बड़े फैसले के अनुसार इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। यानी कि इसके ऊपर है जो माननीय सुप्रीम कोर्ट का बहुत ही बड़ा फैसला है, पति और पत्नी दोनों के लिए वीडियो है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए अंत तक वीडियो को देखना है, तभी पूरी जानकारी समझ में आएगी। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना Advocate Jitendra और आज यहाँ पे मैं क्लियर करने वाला हूं कि जिनको भी यहाँ पे डाइवोर्स लेना है उनके लिए है जो बहुत ही आसान प्रक्रिया हो गई है। तो हिंदू मैरिज एक्ट की अगर अपन बात करें तो इसके अंदर आते हैं हिंदू, बौद्ध, जैन, सिख, और इसके अंदर है जो 1976 से पहले ये व्यवस्था की गई थी कि जिनको भी यहाँ पे डाइवोर्स लेना है और उनके पास में अगर ये तीन ग्राउंड रहते थे, पहला एडल्ट्री का, दूसरा है क्रुएल्टी का, तीसरा है जो डिजर्शन का, तो इन ग्राउंड्स के आधार पे जिनको भी डाइवोर्स लेना होता था वो है जो डाइवोर्स की फाइल लगाते थे और कोर्ट के अंदर है जो साबित करते थे, यानी कि इनमें से कोई भी ग्राउंड था और उसके अगर यहाँ पे सबूत थे और सबूतों के आधार पे वो कोर्ट के अंदर साबित कर देते थे, उनका डाइवोर्स है जो हो जाता था। पर यहाँ पे है जो 1976 के अंदर एक व्यवस्था की गई कि अगर है जो पति पत्नी दोनों सहमत होते हैं, आपसी सहमति के आधार पे तलाक लेना चाहते हैं, तो ये भी है जो इसके अंदर व्यवस्था होनी चाहिए। तो हिंदू मैरिज एक्ट में समय की परिस्थिति को देखते हुए सेक्शन 13 भी ऐड किया गया म्यूचुअल डाइवोर्स के लिए, आपसी सहमति के लिए। और इसके अंदर ये व्यवस्था की गई कि पहले तो पति पत्नी को एक साल तक अलग रहना पड़ेगा और जब वो एक साल तक अलग रहते हैं दोनों ही अगर डाइवोर्स लेना चाहते हैं तो उनको हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन 13 बी के अकॉर्डिंग है जो म्यूचुअल डाइवोर्स की फाइल लगानी पड़ेगी कोर्ट के अंदर। और जब फाइल लग जाती है तो इसके अंदर है जो दो मोशन होंगे। तो इसको मैं आसान भाषा के अंदर समझा देता हूं कि जिन भी पति पत्नी को अगर डाइवोर्स लेना है, वो अगर म्यूचुअल डाइवोर्स लेना चाहते हैं तो पहले उनको एक साल तक अलग रहना पड़ेगा और एक साल तक अलग रहने के बाद में फिर है जो म्यूचुअल डाइवोर्स की फाइल लगाएंगे और जैसे उनकी फाइल लग जाएगी तो उनको मिलेगी फर्स्ट डेट, यानी कि फर्स्ट मोशन की उनको डेट मिलेगी और उसके अंदर दोनों को प्रेजेंट होना पड़ेगा कोर्ट के अंदर। वहाँ पे है जो दोनों के जॉइंट स्टेटमेंट होंगे, उनसे पूछा जाएगा कि वो है जो डाइवोर्स क्यों लेना चाहते हैं, तो उनको बताना पड़ेगा कि उन दोनों के विचार नहीं मिल रहे हैं, इस वजह से है जो उनको डाइवोर्स लेना है जो पड़ गया है। और फिर है जो उनको एक सेकंड मोशन की डेट मिलेगी, वो डेट मिलेगी सिक्स मंथ से लेके और एटीन मंथ के बीच की, यानी कि छः महीने से लेके अट्ठारह महीने के बीच की उनको डेट मिलेगी, यानी कि फर्स्ट मोशन से लेके सेकंड मोशन के बीच की। तो ये जानकारी यहाँ पे समझ में आ गई होगी। अब ये व्यवस्था की गई तो इसको लेके भी बहुत सारे सवाल खड़े हो गए, क्योंकि यहाँ पे ये भी आसान प्रक्रिया नहीं है। यानी कि यहाँ पे अगर पति पत्नी दोनों सहमत है तो भी फिर क्यों उनका इतना टाइम लग रहा है, फिर भी उनको इतना क्यों परेशान होना पड़ रहा है। तो इसके लिए माननीय सुप्रीम कोर्ट का बहुत ही महत्वपूर्ण ऐतिहासिक फैसला आया है। इसके अंदर ये व्यवस्था की गई है कि अगर पति पत्नी एक साल तक अलग रहते हैं और वो अगर म्यूचुअल डाइवोर्स लेना चाहते हैं और उनका अगर फर्स्ट मोशन की डेट आ गई है तो फर्स्ट मोशन से लेकर सेकंड मोशन के बीच का जो टाइम है वो है जो कम हो सकता है, यानी कि उसको कम किया जा सकता है। अगर फर्स्ट मोशन के अंदर ही अगर वो है जो वहाँ पे एप्लीकेशन लगा देते हैं, वो अगर बोलते हैं कि आगे उनके विचार है जो बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे, वो है जो क्लियरली डिसाइड करके आए हैं कि उनको डाइवोर्स लेना ही है, तो यहाँ पे है जो उनको सेकंड मोशन की शॉर्ट डेट मिल जाएगी, उनको छः महीने से लेके अट्ठारह महीने के बीच का जो इंतज़ार है वो नहीं करना पड़ेगा। तो ये है जो बातें इसके अंदर कही गई है। यानी कि आपके समझ में आ गया होगा कि अगर आप म्यूचुअल डाइवोर्स की फाइल लगाते हैं और फाइल लगाते ही है जो फर्स्ट मोशन की डेट आ जाएगी, और जैसे ही फर्स्ट मोशन की डेट आएगी तो सेकंड मोशन की भी है जो जल्दी डेट आ सकती है, उसके लिए भी ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। तो आसान भाषा में आपके समझ में आ गया होगा कि फाइल लगाते ही है जो आपका डाइवोर्स हो जाएगा, ज़्यादा आपको वेट नहीं करना पड़ेगा इस जजमेंट के अनुसार। तो इस जजमेंट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है, बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट है, तो इस जजमेंट का फायदा उठा के आप भी है जो कम टाइम के अंदर म्यूचुअल डाइवोर्स ले सकते हैं। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आप इस वीडियो को लाइक करके शेयर अवश्य कर दीजिए। धन्यवाद।